ये देखिए मैंने यहाँ पर 21 फंदे लिए हैं, 20 फंदे 10 के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार दस दस फंदे लिए हैं तो 20 फंदे हो गए, प्लस एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए लिया है तो 21 फंदे। और नीचे से हम इस pattern को आफ्टर कास्ट ऑन स्टार्ट करेंगे। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप दस दस के मल्टीपल से फंदे लेंगे, प्लस एक फंदा एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। पहली रॉ है और सीधी साइड है, ऐसे सीधा बुन कर लेंगे। यहाँ से रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा आगे पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। स्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे सीधे बुने, पांच फंदे उल्टे। ये दस फंदों का pattern है, दो, चार, छः, आठ, दस। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए फिर से पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा आगे पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो देखिए स्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारे दो pattern कंप्लीट हो गए हैं। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है। अब देखिए दूसरी रॉ है और उल्टी साइड है, यानी कि रॉन्ग साइड है। अब यहाँ से रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे तो पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार, पाँच। धागा आगे पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे सीधे बुने, पांच फंदे उल्टे। फिर से इस pattern को रिपीट करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में ए स्टिच उल्टा बुन लेंगे। तो हमारी दूसरी रॉ कंप्लीट हो गई है। अब देखिए तीसरी रॉ है और सीधी साइड है। अब पांच फंदे यहीं से रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। पांच फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे उल्टे बुने, पांच फंदे सीधे। फिर से इस pattern को रिपीट करेंगे। धागा आगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। यहाँ से यहाँ तक दो pattern कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में ए स्टिच है, उल्टा बुन लेंगे। तो तीसरी रॉ कंप्लीट हो गई है। चौथी रॉ है और रॉन्ग साइड है। इस रॉ में सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, ए स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे उल्टे बुने, पांच फंदे सीधे। फिर से pattern को रिपीट करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए चौथी रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा pattern भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे। तो एक बार देखिए, first row right side, A stitch सीधा बुनेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा आगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच।
ये देखिए, फिर से हमारा pattern फर्स्ट रॉ से स्टार्ट हो गया है। आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो ऐसे ही बार बार हम इसकी चार रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये pattern बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। इसे आप गर्ल्स टॉप में, बच्चों के स्वेटर में, फ्रॉक में या इसे आप Shawl में, स्टॉल में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही और नए नए pattern के साथ। Till then bye bye friend.